हम सभी स्टूडेंट्स एक बेहतर भविष्य बनाने के लिए, चाहे खुद का हो, फैमिली का हो या समाज का हो, बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करते हैं। और जब समय आए सभी को पूरा करने का, तो कोई जान से मार दे। पहले आप सभी मुझसे वादा करें कि इस वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर करोगे, अपने मोबाइल स्टेटस में, फेसबुक पे, जहां भी शेयर करना है शेयर करोगे, क्योंकि एक मेडिकल स्टूडेंट्स अशोक पाल, जिसको हम सभी को न्याय दिलाना है, हम सभी को उसके लिए लड़ना है। एक final year MBBS students Yavatmal government medical college Maharashtra का, जिसकी हत्या आज से पाँच दिन पहले कर दी जाती है रात को आठ बजे, जब वह लाइब्रेरी से पढ़कर निकल रहा हो अपने हॉस्टल के लिए। मुझे एक मेडिकल स्टूडेंट्स का मेल आया, उसने सारी बातें शेयर की और उसने बताया कि महाराष्ट्र में समीर वानखेड़े, कंगना रनावत, नवाब मलिक और भी सेलिब्रिटी का न्यूज़ दिखाया जा रहा है मीडिया द्वारा, लेकिन ये इंपॉर्टेंट इतना सीरियस केस का न्यूज़ नहीं दिखाया जा रहा है। मैंने कहा कि जितना हो सकता है हम सभी अशोक पाल को जस्टिस दिलाने के लिए हम सभी आवाज़ उठाएंगे। अशोक पाल एक फाइनल ईयर एमबीबीएस स्टूडेंट था, उसका क्या गलती था जिसकी हत्या कर दी गई? कि एक गरीब घर का लड़का जिसके फादर भी नहीं है, मामा ने पढ़ाया लिखाया बड़ा किया, मेडिकल कॉलेज पहुंचा, हार्डवर्क करना होता है एक एमबीबीएस में सेलेक्ट होने के लिए, और वो भी फाइनल ईयर तक पहुंचने के बाद कोई मर्डर कर दे। आप सभी समझ सकते हैं कि ये गरीब घर का लड़का अपने फैमिली को कितनी ऊंचाई तक आने वाले टाइम में ले जाता, शायद अंदाजा भी नहीं था। और अब क्या हुआ, फैमिली जहां थी वहीं रहेगी, गरीबी ही झेलेगी। पूरे परिवार का, समाज का जब सपना पूरा करने का टाइम आया, उसे जान से मार दिया जाता है। और इसमें लापरवाही उस कॉलेज के डीन का है, पुलिस प्रशासन का है, एसपी का है और डीएम का है, सबका लापरवाही है। आज पाँच दिन हो गए, सभी मेडिकल स्टूडेंट्स, नर्स, डॉक्टर्स पाँच दिन से आज धरने पे बैठे हैं, पाँच दिन से आवाज़ उठा रहे हैं जस्टिस दिलाने के लिए अशोक पाल को, लेकिन अभी तक जिसने मर्डर किया है उसकी पहचान नहीं की गई है। ये बहुत शर्मनाक न्यूज़ है। और मैं मीडिया को बोलूँगा कि टीआरपी के अलावे भी कुछ ऐसे खबर होते हैं जिसको दिखाना पड़ता है। खैर कोई बात नहीं, हम मीडिया की बात ही नहीं करेंगे, हम लोगों के पास भी बहुत पावर है। आप सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो को शेयर करें और जस्टिस दिलाना है Ashok Pal, hashtag justice for Ashok Pal. जब मैं न्यूज़ सुना बहुत पेन हुआ, और इससे बड़ा पेन कुछ नहीं हो सकता कि एक गरीब फैमिली का लड़का रात दिन एक करके मेहनत करे, इससे ज़्यादा पेनफुल कुछ नहीं हो सकता। मैं चाहता हूं कि आप सभी इस वीडियो को शेयर करें, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है वीडियो को शेयर करें और जस्टिस मिलना चाहिए। सीबीआई की भी जांच होनी चाहिए अगर कातिल नहीं पकड़ा जाता तो। बस मुझे आप सभी को इतना ही बताना है। आप सभी अपने लेवल पे जितना हो सकता है आवाज़ उठाएं, सरकार तक बात पहुंचनी चाहिए। बस अभी के लिए इतना ही।